प्रियाजर्णों से जुड़ने का एक बहतरीन मंच है यह दुनिया बर के लोगों के साथ संचार बढ़ाने और संबंद बनाने में मदद करता है हालंकि लोगों का मानना है कि सोचल नेटवर्किंग साइट हानेकार तो होती ही है साथ यह बहुत फाइदे मंद भी है इसके लावा हम सोचल नेटवर्किंग साइटों को ब्लोगिंग, विलोडींग, पोडकास्टिंग और अन्ने के अनुसार बर्गी करता है हम विभीन उपयोगों के लिए सोसल नेटवर्किंग साइटों का उपयोग करते हैं इससे हमें बहुत मदद मिलती हालनके बहुत खतरनाक भी हमें सोसल नेटवर्किंग साइटों के उपयोग की निगरानी करनी चाहिए और इनके उपयोग को सीमित करना चाहिए ताकि हमारे जिवन पर हावी नहों जाए. Social networking sites के फाइदे और नुकसान Social networking sites अब हर जगह हैं दूसरे सब्दों में उन्होंने जिवन के लगबग हर शेत्र पर कपजा कर लिया है. वे फाइदे और नुकसान दोनों के साथ आते हैं यदि हम सेक्षिक शेत्र की बात करें तो ये साइटे शिक्षा आर्तियों पर प्रभाव डाल कर शिक्षा को बढ़ाती है वे अपनी परियोजनाओं के लिए विबिन विश्यों का पता लगा सकते हैं इसके अलावा सोसल नेटवर्किंग साइट से विजनेश शेत्र को भी काफी फाय करते हैं इससे उन्हें बेहतर नोक्रिया तलासने का उस्यांदार आउश्यर मिलता है वहीं दूसरी और सोसल नेटवर्किंग साइट के नुकसान भी बहुत जाद हैं वे साइबर बूलिंग योन शोशन धन घोटाले और बहुत कुछ जैसे साइबर अपरादों को जनम दे देते हैं चाहतर इसका उपयोग करके अपना समय बरबाद करते हैं अपनी पढ़ाई से आसानी से विच्छी तो हो जाते हैं इसके अलावा है हमने निस्करिये बना देता है और उनकी सारी गती वीदियो को सीमित कर देता है परसे सोसल नेटवर्किंग साइट से आज की इग्यापनों के माद्यम से आपकी वेवसा या ब्रांड को बढ़ावा देने में भी आपकी मदद करता है इंस्टाग्राम दूसर इंस्टाग्राम है इसका स्वामी तो फेस्बुक के पास ही है इसी तरह है आपको अपने फोलोवर्स के साथ फोटो और वीडियो साजा करन के लिए छोटे संदेश पोस्ट करने के अनुमति देती है जिने ट्वीट का जाता है सिमित सब्दों में अपनी बात पहुंचाने के लिए ट्वीटर एक वहत्रीन मंच है लिंक्रीन इसके अलावा हमारे पास लिंक्रीन रही है सबसे अधिक मांग वाली साइटों में से ए अपने तुरंती अपने लिए जगय बना ली फेस्बुक ने इस एप को भी हासिल कर लिया यहां आपको टैक्ट संदेश चित्री वीडियो ओडियो दस्तावेज और बहुत कुछ आजा करने के अनुमति देता है संचेप में सोसल नेटवर्किंग साइटे अभिशाप और परदान है यह हम पर निर्वर करता है कि हम इसको उप्योग कैसे करते हैं किसी भी चीज की अधिकता हनिकारक होती इसी तरह सोसल नेटवर्किंग साइटे भी अपने लाग के लिए उनको उप्योग करे और उन अपने जीवन पर नियंत्रन ने करने दे धन्यवाद जाहिए झाल